सबसे पहले Hannan Mollah साहब, आप हमारे साथ कुछ ही देर के लिए, मेरे कुछ सीधे सीधे सवाल हैं आपसे। एक बार फिर से सरकार ने आज किसानों को चिट्ठी लिखी है और कुछ बातें कही हैं, क्या आप तक वो चिट्ठी पहुँची है?
जी जी।
और अगर पहुँची है तो आपका रुख उस पर क्या है?
हम्म। हाँ, चिट्ठी आज मिला है, चिट्ठी के बाद चिट्ठी आ रहा है और चिट्ठी में जो उसका कंटेंट है, जो कंटेंट है वो रिपीटेशन है। फर्स्ट दिसंबर जो बात बोला था उसी से लगातार एक ही बात को दोहराते जाता है, दोहराते जा रहा है और इसके वजह से ये आंदोलन में अड़चने पैदा हो रहा है। और जो चर्चा होता है एजेंडा पर, चर्चा किसी पर थोपने से नहीं होता। हम सात महीना से आंदोलन, एक दिन नहीं है, सात महीना लगातार आंदोलन कर रहे हैं और हम दूसरे डिमांड नहीं रखा क्योंकि दूसरे डिमांड रखने से सरकार पहला जो डिमांड है उसको अलग करने की कोशिश कर सकती। हमारा मुख्य डिमांड है ये तीन कानून किसान के लिए मौत का परवाना है। ये कानून का ए टू जेड किसान विरोधी है। इसमें थोड़ा बहुत कॉस्मेटिक चेंज करके इसको करेक्टर बदल नहीं सकता क्योंकि इसका ऑब्जेक्शन लेके इसका इंटेंशन, ऑब्जेक्ट, स्टेटमेंट वहां से इसके खराबी है। जो बेसिक जगह जो किसान विरोधी है, कॉरपोरेट पोस्ट है, देश को जितना बचा है जमीन सब तो चला गया अदानी अंबानी के हाथ में, तो रेल चला गया, एरोप्लेन चला गया, चला गया हमारा शिक्षा इंस्टीट्यूशन, हेल्थ चला गया, पोस्ट हमारा कम्युनिकेशन चला गया, डिफेंस चला गया, सिर्फ जमीन बचा है किसान के हाथ में है। ये छीन के अदानी अंबानी को देने का जो साजिश है तीन बिल में, ये तीन बिल कृषि बिल नहीं है, ये तीन बिल ट्रेड बिल है। हम किसान खेती करते हैं, हम किसान खेती करने वाला उत्पादक रहना चाहता है, हम नहीं चाहता है ट्रेडर बनने का। हमको जबरदस्ती ट्रेडर बनाने के क्यों उसको कौन हक दिया है? आज किसान को किस, हमारा हिंदुस्तान में खेती एक वे ऑफ लाइफ है, एक जीवन धारा है। वो जीवन धारा से हटा के हमको ट्रेडर बना के और कॉरपोरेट को गुलाम बनाने के साजिश है, ये हमारा मंजूर नहीं है। इसलिए ये कानून वापस लो, हमसे बातचीत करो, करके नया कानून लाओ, ये दोनों पक्ष से सुन के ग्रहण योग्य ऐसे कानून बनाओ। मगर सरकार किसी लेवल पे हमारा बात नहीं सुना है। आज फिर बोला है चर्चा करो, अमेंडमेंट करो।
लेकिन Hannan Mollah, छह बार आप लोगों की बातचीत हो चुकी,
अरे अमेंडमेंट करके एंटी फार्मर एक्ट कभी प्रो फार्मर नहीं हो सकता।
छह बार आप लोगों की बातचीत हो चुकी। जब आप अपनी बात पे कायम हैं, जब आप अपनी बात पे कायम हैं कि कानून वापस लो और वो अपनी बात पे कायम है कि कानून तो वापस नहीं होगा, तो फिर बातचीत किस चीज की होनी है?
हाँ, रोज होता है, छह सौ बार होने से कुछ नहीं होगा। वो एजेंडा पे जब नहीं आएगा, जब एजेंडा में
फिर तो बातचीत का कोई तुक नहीं रहता ना।
बातचीत वही तो है, तो बातचीत बातचीत तो करेंगे सरकार का। हम अपना दुख दर्द लेके आया, हम किसी का सूरत देखने तो नहीं आया। लाखों लोग आया किस लिए? ठंडा में बैठे हैं, ये जीरो डिग्री में चालीस लोग मर गया, लेकिन मजा का टूरिज्म करने आया हम। हम तो आया हमारा दुख दर्द सरकार को बताएंगे और सरकार हमारा बात सुन के हमारा कोई निदान देंगे। मगर सरकार हमारा बात ना सुन के अपना बात जबरदस्ती थोपने का कोशिश कर रहा है, ये कोई बात नहीं है। हमारा जो सात महीना से जो हमारा दुख दर्द हम चिल्ला रहा है, कोई बात सुना नहीं। यार ऑर्डिनेंस के खिलाफ गया, सुना नहीं। एक्ट बनाने जब कोशिश किया, बोला हम के किसान के सुना नहीं। पास करने के बाद इम्प्लीमेंट करना शुरू किया, तब भी सुना नहीं। उसके बाद जब हम आंदोलन शुरू किया, तब भी शुरू नहीं किया। हमारे खिलाफ वार ऐलान कर दिया था।
Hannan Mollah, सरकार क्या कह रही है?
किस तरह हरियाणा में गुंडागर्दी हुआ, इसके बाद आ गया तब अभी सरकार
सरकार की तरफ से जो बातें आ रही हैं वो कुछ इस तरह की हैं कि आप जिसको किसान का दर्द कह रहे हैं, सरकार कह रही है वो लेफ्ट और कांग्रेस का दर्द है।
हम्म बोलिए।
किसान तो रोज हमारे पास आ रहा है, कृषि मंत्री से मिल रहा है, देश के अलग अलग राज्यों के किसानों को हम समझा भी रहे हैं और वो स्वीकार भी कर रहे हैं।
अरे वो सब ये सब ना अरे सुनिए सुनिए, वो जो कर रहा अला रहा है वो सब सजावट है, उसका पीछे पांच किसान नहीं है। ये सजावाना लोग पैसा देके इसको मीटिंग करके छवि उठा के दुनिया को गुमराह करने के लिए प्रचार कर रहा है। पांच सौ किसान संगठन इस आंदोलन सात महीना चला रहा है, एक भी बिका नहीं। ये बिकने वाला नहीं है, Amit Shah का फंड में बिकने वाला लोग नहीं है। ये लोग को बिकने कुछ लोग दलाल लेके चर्चा करके दिखा रहा है ये किसान है, वो किसान, उसके पीछे पांच किसान नहीं है, सिर्फ दिखावा है देशवासी को गुमराह करने के लिए। इसलिए किसान का आंदोलन जो चल रहा है सात महीना से, इसको जो नतीजा क्या होगा, इसको मर्म में क्या है, ये बात सरकार को समझना। जनवाद में सरकार जनता का आवाज सुनते हैं, जनता का आवाज को नकारता नहीं है। ये कैसे जनवादी सरकार है जो जनता का आवाज ना सुन के उस पर अपना दबाव थोपने का कोशिश कर रहा है? यही तो विरोध का जगह है।
सरकार तो यह भी कह रही है कि लेफ्ट के लोग यहां पे आंदोलन को तूल दे रहे हैं और केरला में खुद वो एपीएमसी नहीं रखते हैं, तो इसलिए लेफ्ट का तो वैसे ही डबल स्टैंडर्ड है, सरकार लगातार आरोप लगा रही है।
सुनिए, ये लेफ्ट का शुरू नहीं है। हिंदुस्तान में पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश के अलावा पूरा हिंदुस्तान में कोई जगह में नहीं है। हम तो मांग कर रहे हैं इसको पूरा करने के लिए, इसलिए तो हम MSP जब लीगलाइज्ड होगा तब सब राज्यों में ये करना पड़ेगा। ये तो मांग किसान दस साल से कर रहा है।